चुपके चुपके मेरी नजर से। नजर कह रही है कि हम है तुम्हारे। चांद घटने लगा, रात ढलने लगी। यही दिन थे यही था जमाना। जाने जिगर है है देखो तो इधर है है। बचपन के दिन भी क्या दिन थे। भीगी भीगी फजा सन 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 के जिया। ये रास्ते हैं प्यार के, क्यों मुझे इतनी खुशी दे दी। आज कोई जफा कीजिए। शीशे से पी या पैमाने से पी।
कमीने शख्स ने चार पैसे की लालच में आकर हमारे साथ दुश्मनी की है, दुश्मनी। इस बर्बादी की जड़ मैं हूँ, मैं।
घर में बहुत बड़ी पार्टी होगी, बड़े बड़े लोग आने वाले होंगे।
लेकिन ये सेवा वगैरह की जो बातें कर रहे हो, उसके लिए और बहुत से डॉक्टर।
हमारे पास इतने पैसे हैं जिसके सूद से मेरी बेटी तुम्हारी जिंदगी के सारे कल और सारे परसों खरीद सकती है।
filmy kisse बाय राकेश में आपका स्वागत है। आज film actress shashikala की बात करेंगे। एपिसोड में दी जा रही मैक्सिमम इंफॉर्मेशन शिशिर कृष्ण शर्मा जी से ली गई है। शिशिर जी ने खुद shashikala जी का इंटरव्यू किया था, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से वो इंटरव्यू पढ़ सकते हैं। हर जगह shashikala के जन्म की तारीख 4 अगस्त 1932 बताई जाती है, पर shashikala का जन्म 3 अगस्त 1933 को शोलापुर महाराष्ट्र में हुआ था। पिता अनंतराव जावलकर कपड़े के व्यापारी थे। 3 भाई और 3 बहनों में shashikala 5वें नंबर पर थीं। shashikala के पिता ने अपने छोटे भाई के बेटे को पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड भेजा, जिसकी वजह से खर्चे बहुत ज़्यादा हो गए। यहाँ कारोबार में ज़बरदस्त घाटा हो गया और परिवार अर्श से फर्श पर आ गया। shashikala गणेशोत्सव के प्रोग्राम में हिस्सा लेती थीं। shashikala को अच्छी अदाकारा माना जाता था, इसलिए परिवार बॉम्बे शिफ्ट हो गया, यह सोचकर कि shashikala को फिल्म में काम मिल सकता है और घर का खर्चा चल जाएगा। shashikala ने काम की तलाश शुरू कर दी। उस दौर की बड़ी स्टार actress सिंगर मलिकाए तरन्नुम नूरजहां के साथ shashikala की हुई मुलाकात ने उनकी जिंदगी का रुख बदल दिया। नूरजहां को अपनी अगली फिल्म में अपनी बेटी के रोल के लिए एक यंग लड़की की तलाश थी। shashikala ना उर्दू ठीक से जानती थी ना hindi. shashikala के हाथ से वो रोल निकल गया, पर नूरजहां के पति उस फिल्म के डायरेक्टर शौकत हुसैन रिजवी ने shashikala को एक कव्वाली में बिठा दिया और परफॉर्म करने का मौका दिया। कव्वाली बहुत फेमस हुई। इसे लिखा था नक्शब ने, संगीतकार मीर साहिब। कव्वाली गाई थी कल्याणी, नूरजहां और जोहराबाई अंबाले वाली ने। कव्वाली के बोल थे, आहें न भरी शिकवे ना किए, कुछ भी ना ज़बां से काम लिया।
हम दिल को पकड़ कर बैठ गए, हाथों से कलेजा थाम लिया।
फिल्म थी जीनत, यह 1945 में आई। shashikala ने बताया था कि शौकत साहब ने हम तीन लड़कियों का स्क्रीन टेस्ट लिया और कहा था जो जीतेगा उसको बीस रुपये इनाम मिलेगा। वो इनाम मैंने जीता था। शौकत हुसैन रिजवी ने shashikala के साथ तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट किया और पहली शर्त उर्दू सीखने की थी। इनाम के बीस रुपए से shashikala ने भाई बहनों के लिए कपड़े खरीदे, अपने लिए दो साड़ियां। बहुत लंबे अरसे के बाद उनके घर में दिवाली मनाई गई। शौकत हुसैन रिजवी की अगली फिल्म जुगनू में shashikala Dilip Kumar की बहन बनी।
जिंदगी भर साथ देने की कसम खाई गई।
शौकत साहब shashikala के परफॉर्मेंस से बहुत सेटिस्फाइड थे, इसलिए अगली फिल्म में उन्होंने shashikala को हीरोइन बनाने का फैसला कर लिया। पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। देश का बंटवारा हो गया। शौकत और नूरजहां पाकिस्तान चले गए। यहाँ shashikala का संघर्ष फिर शुरू हो गया। कुछ छोटे-छोटे रोल्स करने के बाद shashikala को 1949 की फिल्म नज़ारे में हीरोइन का रोल मिला। फिल्म रंजीत मूवी टोन की थी। डायरेक्टर प्रहलाद दत्त, हीरो थे आगा। कुछ और फिल्मों में काम करने के बाद shashikala ने ओम सहगल से शादी कर ली। ओम सहगल के एल सहगल के रिश्तेदार थे। उनका घी का कारोबार था। ओम सहगल ने फिल्म प्रोड्यूसर बनने का फैसला किया और फिल्म शुरू कर दी करोड़पति। हीरो किशोर कुमार, हीरोइन shashikala, निर्देशक मोहन सहगल, म्यूजिक शंकर जयकिशन। इस फिल्म को बनकर रिलीज होने में बहुत समय लग गया और इस फिल्म के कारण shashikala और उसके पति को बहुत नुकसान हुआ। ओम सहगल कर्ज में डूबते चले गए। अब एक बार फिर shashikala का संघर्ष शुरू हुआ। पैसा कमाने के लिए shashikala ने बी ग्रेड की स्टंट फिल्मों में भी काम किया, साथ ही नेगेटिव रोल्स करने शुरू कर दिए। उस दौर की shashikala की कुछ फिल्में हैं कर भला, भागम भाग, अरब का सौदागर, Lal Batti, captain Kishore, madam X Y Z. As heroine कामयाब ना होने की फ्रस्ट्रेशन shashikala के मन में भर रही थी। ताराचंद बड़जातिया एज प्रोड्यूसर अपनी पहली फिल्म शुरू करने जा रहे थे आरती। shashikala को प्रदीप कुमार की भाभी का रोल निभाने का मौका मिला। रोल नेगेटिव था। shashikala ने फैसला कर लिया था कि इस रोल के बाद मैं फिल्में ही छोड़ दूंगी। आखिरी फिल्म समझकर वो इस फिल्म में काम कर रही थी। निर्देशक फणी मजूमदार उनके मन की बात जानते थे। उन्होंने shashikala से कहा कि इस फिल्म के बाद तुम्हें इतना काम मिलेगा कि फुर्सत ही नहीं मिलेगी। आरती 1962 में रिलीज हुई। कहानी प्रफुल्ला देसाई के प्ले संस्कार लक्ष्मी पर आधारित थी।
मेन लीड में थे meena kumari, प्रदीप कुमार, अशोक कुमार, shashikala. जो फणी मजूमदार ने shashikala से कहा था वही हुआ, उससे ज़्यादा ही हुआ। 18 साल की मेहनत रंग लाई। shashikala को इस फिल्म के लिए best supporting actress Filmfare award मिला और shashikala के लिए ऐसे इंपॉर्टेंट रोल्स के दरवाजे खुल गए। 1963 में आई बी आर चोपड़ा की फिल्म गुमराह में shashikala ने बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर निभाया। इसके लिए उन्हें फिर best supporting actress Filmfare award मिला। 1963 की गुजराती फिल्म सत्यवान सावित्री के लिए shashikala को गुजराती सरकार से बेस्ट actress अवार्ड मिला। आरती और गुमराह के अलावा shashikala को best supporting actress Filmfare award के लिए छह बार नॉमिनेशन मिला। हर फिल्म में उनका रोल नेगेटिव नहीं था। फिल्में थीं 1959 की सुजाता, 1964 की आई मिलन की बेला, 1965 की हिमालय की गोद में, 1966 फूल और पत्थर, अनुपमा, 1968 नीलकमल। फिर shashikala अपनी रूटीन लाइफ से बहुत बोरियत और थकावट महसूस करने लगी। उन्होंने दो बेटियों को जन्म दिया। पति के साथ उनकी अनबन जल्दी ही हो गई थी। उन्होंने फिल्मों से थोड़ा ब्रेक ले लिया था, पर इंडस्ट्री ने फिर उन्हें खींचा और उन्हें दुल्हन वही जो पिया मन भाए, सरगम, खूबसूरत जैसी फिल्मों में काम करने का मौका मिला। फिर shashikala बहुत स्ट्रेस महसूस करने लगी। दिल दिमाग शांत करने के लिए आध्यात्म की ओर उनका रुख हो गया। 1988 में बनी फिल्म घर घर की कहानी के दौरान ऐसा कुछ हुआ कि shashikala ने बॉम्बे छोड़ने का फैसला कर लिया। चार धाम यात्रा की, ऋषिकेश के आश्रमों में भी गई। उन दिनों shashikala की छोटी बेटी शैलजा कलकत्ता में रहती थी। एक बहाना बन गया और shashikala मदर टेरेसा के आश्रम जा पहुंची। shashikala ने कहा था कि एक तो actress और ऊपर से बुरी औरत की इमेज, मुझे सब लोग शक की नज़र से देखते थे, पर shashikala ने हिम्मत नहीं हारी, जी लगाकर वहां सेवा की। पहली बार मदर टेरेसा से मुलाकात हुई तो shashikala उन्हें लिपट कर देर तक रोती रहीं। shashikala की बड़ी बेटी को कैंसर हो गया। 1993 में shashikala बंबई लौट आईं। बेटी के दो छोटे बच्चे थे। shashikala की बेटी गुजर गई। अब shashikala में मदर टेरेसा के आश्रम में रहने के कारण एक नई एनर्जी आ चुकी थी। हिम्मत हारना उन्होंने सीखा ही नहीं था। फिर से काम शुरू कर दिया टीवी सीरियल्स और कुछ फिल्मों में। एक हिम्मत भरी जिंदगी की मिसाल बन के 4 अप्रैल 2021 shashikala इस दुनिया को अलविदा कह गई। उनका नाम हमारे सिनेमा के बेहद ख़ास करेक्टर आर्टिस्ट्स में शामिल है, जिन्हें वैम्प, बुरी औरत, खलनायिका बहुत कुछ कहा जाता है। shashikala जावलकर सहगल के बारे में यह ख़ास एपिसोड यहीं पूरा होता है। एपिसोड लाइक करना ना भूलें।